तो यार दोस्तों एक क्वेश्चन आप सामने देखिए, एक अरब में कितनी शून्य होती है? एक अरब में कितनी शून्य होती है? इसके लिए चार ऑप्शन आप सामने, छः, आठ, नौ, दस। तो एक अरब में कितनी शून्य होती है ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और हाँ दोस्तों, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ये आपके किसी भी कंपटीशन एग्जाम में पूछ सकते हैं, आपके SSC, bank PO, MPPSC, RRB और पटवारी एग्ज़ाम, टीचर्स एग्ज़ाम, किसी भी एग्ज़ाम में रीजनिंग मैथ्स में ये ज़रूर पूछा जा सकता है। तो आइए दोस्तों, इसको एक अरब में कितने शून्य होते हैं तो इसको समझने के लिए ये चार ऑप्शन तो आपको मैंने दे ही दिए हैं कि छः, आठ, नौ, दस। अब इसमें कौन सा सही होगा, लेकिन इसके लिए आपको कुछ बेसिक समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बेसिक समझ जाएंगे तो आप आंसर या तो आप कमेंट कर ही देंगे, वैसे तो आप कमेंट कर ही देंगे कौन सा आंसर इसका सही होगा। अगर नहीं आता है तो पहले बेसिक सीखना ज़रूरी है। आइए दोस्तों देख लेते हैं एक बार, फिर मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। देखिए, यानी कि आपको सबसे पहले बात करते हैं इकाई की बात करते हैं तो इकाई में एक शून्य होती है। अगर दहाई की बात करें तो दो शून्य हो जाती है, है ना। इसी तरह सैकड़ा की बात करें तो तीन शून्य हो जाएगी। सैकड़ा में कितनी शून्य होती है? इकाई, दहाई, सैकड़ा, तीन शून्य हो जाती है। अगर एक हज़ार की बात करें, इसी तरह मैं आपको पूछूं कि यदि पाँच सौ, तो पाँच सौ में कितनी शून्य होगी? दो। एक हज़ार में कितनी शून्य होगी दोस्तों? एक हज़ार में तीन शून्य होगी। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार। तो एक हज़ार में कितनी शून्य दोस्तों? तीन शून्य होगी। कितनी शून्य होगी? तीन। इसी तरह पाँच हज़ार की बात करें तो पाँच लिख के तीन शून्य लगानी पड़ेगी, तो इसमें तीन शून्य हो जाती है। अगर चौरानवे हज़ार की अगर बात करें तो चौरानवे हज़ार में कितनी शून्य होगी दोस्तों? ये चौरानवे तो है ही सही, लेकिन हज़ार की बात करें तो तीन शून्य लगेगी। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार। तो चौरानवे हज़ार में भी तीन शून्य होगी। अगर एक लाख की बात करें तो यह गिन लेते हैं आप, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख। तो ये लाख की एक सिफर आए, एक अंक आएगा, एक लाख, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख। तो एक लाख में कितनी सिफर होगी दोस्तों? एक, दो, तीन, चार, पाँच। आप कहोगे पाँच शून्य हो गई, है ना। एक लाख में पाँच शून्य हो गई।
अगर एक लाख में पाँच शून्य तो पच्चीस लाख में कितने शून्य, ये तो कमेंट करिए आप। पच्चीस लाख में कितने शून्य होगी दोस्तों? तो पच्चीस अपनों ने लिख दिए हैं, अब पाँच शून्य अपने लगा देंगे, एक लाख में या पच्चीस लाख में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, इकाई ढाई सैकड़ा, हजार दस हजार, लाख दस लाख, पच्चीस लाख में पाँच शून्य होगी, इसमें भी कितने शून्य होगी? पाँच शून्य होगी। अब इसके बाद लाख के बाद आता है करोड़, तो इकाई ढाई सैकड़ा, हजार दस हजार, लाख दस लाख, करोड़, तो ये करोड़ की जगह एक लिख दो, इकाई ढाई सैकड़ा, हजार दस हजार, लाख दस लाख, करोड़। अब एक करोड़ में कितने शून्य होगी दोस्तों? तो तीन दो पाँच तो सात शून्य, सात शून्य होगी। एक करोड़ में कितने शून्य होगी? सात शून्य होगी। अब करोड़ के बाद अब अरब की बारी आती है, तो इसको गिन लेते हैं, इकाई ढाई सैकड़ा, हजार दस हजार, लाख दस लाख, करोड़ दस करोड़ और अरब एक अरब। इकाई ढाई सैकड़ा, हजार दस हजार, लाख दस लाख, करोड़ दस करोड़ के बाद अरब एक अरब आता है, दस करोड़ के बाद एक अरब आता है। अब इसमें कितने शून्य हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि नौ शून्य हो गई। तो एक अरब में कितनी शून्य हो गई दोस्तों? नौ शून्य हो गई। I hope कि यहाँ तक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो अब हम कह सकते हैं कि एक अरब में कितनी शून्य दोस्तों? नौ शून्य हो गई। एक अरब में नौ शून्य हो गई। जब एक अरब में नौ शून्य हो गई तो ग्यारह अरब में कितनी शून्य होगी, जरा कमेंट जरूर कीजिएगा। दस अरब में कितनी शून्य होगी, कमेंट जरूर कीजिएगा। दस अरब में कितनी शून्य होगी, कमेंट करिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। दस अरब में कितनी शून्य होगी, कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करना।